अगर आप सभी बीसीएम किसान के धारक हैं तो आप सभी के लिए खुशखबरी आ गई है। सभी के खाते में सरकार की तरफ से 4600 की लाभ दे दी गई है। जल्दी से आप सभी लोग अपना खाता को चेक कर ले। अगर आप सभी लोग घर बैठे ऑनलाइन खाता अपना चेक करना चाहते हैं तो उसकी भी जानकारी हमने दे दिया है। गुड न्यूज फॉर किसान, पीएम किसान धारकों को खाते में 4600 की लाभ मिल गई है। अगर आप लोग भी किसान हैं और पीएम किसान की सर्विस की स्थिति लेते रहते हैं तो आप सभी के लिए खुशखबरी की बातें आ गई है। अब सभी प्रधानमंत्री के द्वारा किसानों को सम्मान निधि योजना की तरह से दो फोर्टी सिक्स हंड्रेड के प्रकार के ब्राह्मी की मिलने जा रही है, जिसमें लगभग 38 लाख किसानों को पैसा बैंक खाते में आने जा रहा है। अपना नाम इस लिस्ट में देखें, क्योंकि बहुत सारे लोगों का नाम इस लिस्ट से हटाया गया है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना किया स्कीम, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना स्कीम चलाई जा रही है। इसमें से उन्हें सालाना सिक्स थाउजेंड दिए जाते हैं। यहाँ पैसा तीन किस्तों में सीधे लाभार्थी के बैंक खाते में आते हैं। सरकार ने पिछले थर्टी दिनों में करीब थर्टी एट लाख से अधिक किसानों के बैंक खाते में टू थाउजेंड टू थाउजेंड भेज दिए हैं। योजना के सिक्स थी किस्त अगस्त में भेज दी गई थी। आप नवंबर में दोबारा रुपए ट्रांसफर करने वाले हैं। अगर आपके खाते में किसान आधार वेरिफिकेशन अभी तक पीछे रुपए नहीं आए तो आपने बैलेंस स्टेटस को चेक करने के लिए आप कुछ खास प्रक्रिया को अपना सकते हैं। जो लोग इस योजना से जुड़ना चाहते हैं उनके लिए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस भी अभी जारी है, जाकर वह रजिस्ट्रेशन लिस्ट सकते हैं। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत अगर आप अकाउंट में पैसा नहीं पाया है तो आपको डॉक्यूमेंट में कुछ गड़बड़ी हो सकती है। इस बात का पता लगाने के लिए आपको अधिकारी वेबसाइट पमकिसन गविन जाकर लॉगिन करें। इसके बाद इसमें दिए गए फार्मर्स कॉर्नर ऑप्शन पर क्लिक करें। अगर आपने पहले से ही आवेदन कर दिया है और आपका आधार ठीक से अपलोड नहीं या किसी वजह से आधार नंबर गलत पीएम किसान ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन दर्ज हो गया है तो वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। कई बार ऐसा होता है नाम की स्पेलिंग गलत होने से भी पैसा रुक जाता है, इसीलिए इसे भी चेक करना काफी जरूरी है। किन से जुड़ी पूरी अपडेट देखने।